जो reflecting type telescope है ये दो टाइप के होते हैं। एक तो बनाया था न्यूटन ने, जिसको Newtonian Telescope बोलते हैं। एक बनाया था Cassegrainian नाम के साइंटिस्ट ने, जिसको बोलते हैं Cassegrainian Telescope. दोनों ही जो टेलीस्कोप है उनको हम बोलते हैं reflecting type telescope, क्योंकि उस दोनों में ही हम कॉनकेव मिरर यूज करते हैं। तो पहला मैं आपको बता रहा हूँ Newtonian Telescope, जो न्यूटन ने बनाया था। ये जो reflecting type telescope है इसके अंदर आप देख रहे हो यहाँ पे हमने क्या यूज़ किया है, कॉनकेव मिरर यूज़ किया है। और ये एक सिलेंड्रिकल ट्यूब है जिसके एक सिरे पे कॉनकेव मिरर को लगा दिया, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्टिव मिरर, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव लेंस का रिप्लेसमेंट है, उसकी जगह हमने यूज़ किया है, तो इसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्टिव मिरर। अब जो ऑब्जेक्ट है उसकी तरफ इसका माउथ कर देंगे, तो ऑब्जेक्ट मान लो इधर इनफाइनाइट पे है कहीं पे, तो उससे जो लाइट रेज आएंगी वो इस तरीके से इस मिरर के ऊपर इंसिडेंट होंगी, इस तरीके से वो इस मिरर के ऊपर इंसिडेंट हो रही होंगी। ये कुछ लाइट रेज मैं यहाँ पे एज्यूम कर रहा हूँ जो इस कॉनकेव मिरर के ऊपर इंसिडेंट हो रही है, इस तरीके से इंसिडेंट हो रही है। फिर ये क्या करेगा कॉनकेव मिरर, इसका जो फोकस होगा उस पॉइंट के ऊपर, ये मान लो इसका फोकस है तो उस पॉइंट के ऊपर ये इसको इनको कन्वर्ज कर रहा होगा, इकट्ठा कर रहा होगा। कॉनकेव मिरर है तो लाइट रेज को इकट्ठा करने का काम करेगा ना इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, बीच में, बीच में यहाँ पे एक प्लेन मिरर लगा देंगे छोटा सा। तो यहाँ पे हमने क्या किया, एक प्लेन मिरर लगा दिया। कौन सा मिरर लगाया, प्लेन मिरर। बीच में ही यहाँ पे कन्वर्ज होनी चाहिए थी लाइट रेज, बीच में ही हमने प्लेन मिरर लगा दिया। ये क्या करेगा, लाइट रेज को यहाँ से रिफ्लेक्ट करवा देगा। तो जो लाइट रेज यहाँ पे जाके गिर रही है इसके ऊपर, ये यहाँ से रिफ्लेक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगी और रिफ्लेक्ट होके ये किसी और पॉइंट के ऊपर इस तरीके से सारी की सारी लाइट रेज कन्वर्ज हो जाएंगी यहाँ पे। फिर यहाँ पे हम एक आई लेंस रखेंगे, ये है आई लेंस, और इस आई लेंस से इधर से हम जो इमेज बनेगी इस पॉइंट के ऊपर उसको मैग्नीफाई करके देख लेंगे, ठीक है। तो आई लेंस का काम क्या होगा, इमेज को मैग्नीफाई करना। कॉनकेव जो मिरर है उसका काम क्या होगा, लाइट रेज को इकट्ठा करना। ये प्लेन मिरर बीच में क्यों लगा दिया, क्योंकि अगर आप यहाँ पे आई लेंस रख के देखते हैं ना इस इमेज को मैग्नीफाई करके, तो आप खुद लाइट रेज के बीच में आ जाते, तो लाइट रेज फिर इस मिरर के ऊपर कैसे गिरती। तो हमने क्या किया, बीच में एक छोटा सा मिरर लगा दिया, तो वो रिफ्लेक्ट करके इधर ले आएगा, फिर इधर से आराम से आप देखो। भी ये तो कर नहीं सकते कि यहाँ पे हम बीच में भी आ जाएं और लाइट रेज को ब्लॉक भी नहीं करें। अगर आप बीच में अगर आप आके अगर इस इमेज को मैग्नीफाई करके देखोगे आई लेंस से, तो आपको बीच में आना ही पड़ेगा, तो फिर लाइट रेज ब्लॉक हो जाएंगी, तो फिर क्लियर इमेज नहीं बन पाएगी ना। क्लियर क्या इमेज बन नहीं पाएगी, क्योंकि ज़्यादा लाइट रेज इकट्ठा नहीं हो पाएंगी, खुद उनके रास्ते में आ गए आप, तो आपसे टकरा के रुक गई वो बीच में ही। इसलिए हमें प्लेन मिरर यूज़ करना है। लेकिन इसमें एक डिफेक्ट होता है। डिफेक्ट क्या है कि ये जो लाइट रेज है ये हंड्रेड परसेंट इस पॉइंट के ऊपर कन्वर्ज नहीं होती है, कुछ लाइट रेज इधर उधर चली जाएंगी, प्लेन मिरर से टकरा के, तो उससे इन लाइट रेज का नुकसान हो जाएगा हमको, लॉस ऑफ लाइट रेज हो गया। एक हज़ार लाइट रेज आ रही थी, उसमें से पचास लाइट रेज इधर उधर चली गई सपोज करो, तो वो नुकसान हो गया ना। हम, हमको एक ही पॉइंट पे इकट्ठा होकर मिलनी चाहिए थी ताकि हमको ज़्यादा क्लियर इमेज मिलती, लेकिन वो लाइट रेज अगर इधर उधर चलेगी, इसका मतलब हमें लाइट रेज का क्या हो गया, लॉस हो गया। तो ये लॉस कम करने के लिए या इसको दूर करने के लिए हम ये जो प्लेन मिरर है इसको रिप्लेस कर देंगे एक कॉन्वेक्स मिरर से। तो उसमें हम देखें, देखते हैं कि सारी की सारी लाइट रेज इकट्ठा हो जाती है, तो उसको हम बोलते हैं Cassegrainian Telescope. ये तो था Newtonian Telescope जो न्यूटन ने बनाया था, लेकिन इसमें करेक्शन करके बाद में टेलीस्कोप किसने बनाया, Cassegrainian नाम के साइंटिस्ट ने, तो उसको हम क्या बोलते हैं, Cassegrainian Telescope. अब वो कैसा है वो देखो ध्यान से। प्लेन मिरर को किससे रिप्लेस कर दिया, प्लेन मिरर को किससे रिप्लेस किया हुआ बोलो, कॉन्वेक्स मिरर से। ये कॉन्वेक्स मिरर है जिससे हमने प्लेन मिरर को रिप्लेस कर दिया। अब देखो किस तरीके से इमेज बनेगी। सामने वही हमने कॉन्केव मिरर यूज़ किया है, तो लाइट रेज इस तरीके से आ रही होंगी, इस तरीके से कॉन्केव मिरर के ऊपर इंसिडेंट होंगी लाइट रेज, इनफाइनाइट से आ रही होंगी। इधर ऑब्जेक्ट होगा जिससे लाइट रेज आ रही है। ये क्या करेगा, ये जो कॉन्केव मिरर है ये अपने फोकस के ऊपर लाइट रेज को इकट्ठा करेगा, तो ये लाइट रेज इस तरीके से, मान लो फोकस इधर है इसका, तो यहाँ पे कन्वर्ज होनी चाहिए ये, ठीक है। इस तरीके से लाइट रेज कन्वर्ज होंगी आगे जाके, तो यहाँ पे इस तरीके से, और ये लो, मान लो कि इस तरीके से लाइट रेज कन्वर्ज होनी चाहिए इस पॉइंट के ऊपर, लेकिन बीच में हमने क्या रख दिया, कॉन्वेक्स मिरर, तो ये लाइट रेज को यहीं से रिफ्लेक्ट कर देगा, और रिफ्लेक्ट करेगा तो आगे जाके ये इधर कहीं पे कन्वर्ज होंगी। अब ये आई लाइट रे यहाँ से रिफ्लेक्ट होके चलेगी इधर, ये लाइट रे इधर रिफ्लेक्ट होके चलेगी, ये लाइट रे इधर चलेगी रिफ्लेक्ट होके, इस तरीके से रिफ्लेक्ट होके यहाँ पे इमेज बनाएँगे। तो जो इमेज यहाँ पे बन रही थी उसको रिफ्लेक्ट करके लाइट रेज को हमने कहाँ पे बना लिया, इसके बीच में एक छोटा सा होल है, इससे बाहर निकल जाएँगे, यहाँ पे बना लिया। फिर यहाँ पे क्या करेंगे, आई लेंस रख के हम इधर से इमेज को मैग्नीफाई करके देख लेंगे। तो ये इस, अ, एक तरह से Cassegrainian Telescope की वर्किंग होती है। तो दोनों टेलीस्कोप में आपने देखा एक ही टाइप का काम हो रहा है, बस एक ही चीज़ का डिफरेंस है। जो Newtonian Telescope है उसमें हमने प्लेन मिरर यूज़ किया था जिससे हमें लाइट रेज का लॉस हो रहा था, लेकिन अगर हम उसकी बजाय क्या यूज़ करेंगे, कॉन्वेक्स मिरर यूज़ करेंगे प्लेन मिरर की बजाय, तो हमें बेटर रिजल्ट मिले, ज़्यादा लाइट रेज यहाँ पे इकट्ठा हुई जिससे क्लियर और ब्राइट इमेज बनेगी। तो ये इसकी वर्किंग है। तो इसमें थ्योरी है, इसमें कोई कैलकुलेशन या डेरिवेशन नहीं है। इसका फॉर्मूला ज़रूर आप लिख सकते हो मैग्निफिकेशन का। मैग्निफिकेशन होता है minus F O upon F E, जो नॉर्मल एडजस्टमेंट का फॉर्मूला था ना टेलीस्कोप का, वो वाला फॉर्मूला लगाते हैं। और ये जो एफ ओ है इसका मतलब क्या है, focal length of the objective mirror. इस बार ऑब्जेक्टिव लेंस की जगह कौन आ गया, मिरर। तो ऑब्जेक्टिव मिरर की focal length divided by eye lens की फोकल लेंथ, ठीक है। इससे क-, कैलकुलेट कर लेंगे तो ये आ जाएगा अपने पास में magnification of the reflecting type telescope.
टेलीस्कोप पूरा कंप्लीट इतना ही है टेलीस्कोप के बारे में। तो ये लास्ट, इस पे तो शॉर्ट नोट पूछते हैं कई बार एग्जाम में कि reflecting type telescope के क्या बेनिफिट होते हैं, ये पूछ सकता है छोटा क्वेश्चन, या फिर जो reflecting type telescope है उसको समझाओ। तो डायग्राम बना के बस एक्सप्लेन करना है, कोई डेरिवेशन वगैरह नहीं है।